हलो गाईज, वेलकम बैक टो मैं चानल, तो कैसे हैं आप सभी, तो यहाँ पर शाम का टाइम हो रहा है, तो मैंने न, मतलब मैं पोहा बनाने वाली हूँ, तो पोहा बनाने के लिए मैंने पोहा को जो है पहली धूखे रख दिया था फुलने के लिए और यहाँ पे कड़ाई जो है कि मैं तो गरम हो गई है और मैंने उसमें 拜拜 ग्हुँन जाल दिया है इसे हम हलका सभूच लेंगे इस थोड़ी से लाल हो जाएग आगे हम इसे ब gen कर निकाल लेंगे, तो यह बड़िया हो चुकी है, निकलने लाईक, तो हम इसे निकाल रहे हैं इसके बाद मैंने इ जाने एड़ कर दिये हैं और तुरणति प्याजेज एड़ कर देंगे और इसे न थोड़ी दिर जो हम इसे लाल कर लेंगे उसके बाद आड़े इसके बाद जो है हमहरी मर्ची जो है उसे आड़ कर देंगे सब को मिला कर एक मिनिट वुनेंगे इसके बाद हम पूह जो है हमारा धोया हुआ पूह हम उसे एड़ करेंगे थोड़ा थोड़ा करके हम पूरी पूहे को एड़ करके भूनेंगे तो इसमें मैंने स्वाद अनुसार जो है नमक एड़ कर दिया है इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे और मैंने इसमें आट किया धीर सरा हरा धनिया हरा धनिया अगर आप डाल दो न तो पड़िया वरी टिश्ट आती और उसके बाद जो है मैंने भूना हुआ जो शिंगदाने थे वो आट कर दिया और थोड़ा सा सिंगदाना जो है मैंने रख लिया है तो हमारा जो गर्म गरम पुहा है वो बनकी रेडी है मैंने थोड़ा सा बदाम जो है अलग से रख लिया था उपर से उसे गानिश करने के लिए उपर से डाल दो तो देखने में काफी अच्छा भी लगेगा और खाने में भी जो है अच्छा टेश्ट आएगा तो हमारी जो गर्मा गरम पुहा है वो बनकी रेडी है तो मैं सबसे पहले हस्बेंट को दे दूँगी तो ये रही हमारी बहुती बढ़िया वाली पुहा सिम्पल और तुरंथी जो है मैंने चाए भी रख दिया था तो अब मैं उन्हें चाए दी दूँगी ये आते वक्त कुछ सबजी ले आए थे क्योंकि आज संडे है और संडे को जो इनकी जल्दी छुटी होती है तो ये कुछ सबजी ले आए थे टमाडर पत्ता गुबी और ये जो लाल साग है नहीं लिया है तो यह लाल सागना बहुती फ्रेश थी, बहुती बढ़िया थी, तो यह अभी उसे तोड़ रहे हैं, तोड़ कर रख देंगे, यह भी नहीं बनेगा, हम इसे सुबह बनाएंगे, तो पत्ता को जो है, यह तोड़ कर रख देंगे, तो मैं बाद में जो है, इसे एक बार चेक कर लूँगे, अच्छी तरीके से, संड़े का जो दिन होता है, वो बहुत अच्छा दिन होता है, और यहां पर देखे, मेरे मतलब आदित्या को देखे, वो कैसा कर रहा है, अजीब अजीब हरकती करता है वो, और देखे, अच्छानक से क्या करेगा हूँ, आ गया है साथ तोड़ने है, मैंने फिर उसे मना किया कि तुम साग मत तोड़ो, उसकी बाद जो है, हाजबेन को मैंने कह दिया था, कि आप न सबजी बनाए, तो उन्होंने का ठेक है, मैं भिंडी का भुंजिया बनाऊंगा, तो यह वाली जो, तो इन्होंने जो है, मतलब भिंडी भी ल लेंगे, और देखिए, मेरी बीबी को, वो मुझे डरा रही है, हम, हम, करके, यह देखिए, अरे बाप, लेगा, देखा न, आप लोगोंने, यह ऐसे ही, जब भी में वीडियो शुट करती हो, तो वो ऐसे ही करती है, और कड़ाई जो है, गरम हो चुकी है, तो उसमें ले मस्टर ओल, इसके बाद हम इसमें अट कर देंगे, मस्टर दाने, है हु, तो वो साथी, सुखी हुई, लाल मिर्ची जो है, उसे भी अट कर देंगे, और थोड़ा साूच से हिला लेंगे, अब भिंडी, जो कटी हुई है, उसे आट कर देंगे, यह जो बिंदी का पुंजि बना रहे हैं बहुत ही बढ़िया बनकी रीडियो ही थी इसमें उसके बाद जो है इन्होंने लसुन एड़ कर दिया है कद्दू कस करके तो ये ना लसुन को ऐसे ही डालते हैं तो घर में ना सबको खासी हो गई है सब लोग खास रहे हैं मैं भी बहुत खासती हूं जब भी मुझे खासी वगएर आती है तो मैं मतलब वोईज रिकोर्ड है उसे मतलब स्टॉप कर देती हूं अज़ी बाद हमने इस पर ना हल्दी एड़ कर दिया है हल्दी नमक जो है जो भी हमें डालना था स्वादा नूसर हमने सब कुछ आद कर दिया है तो यहां पर हमारी जो भुंजिया है भींडी की भुंजिया वो रेडी है गैस को कर देंगी बन फटाफट से जो है अब मैं आटा लगा लूंगी तो यहाँ पर मैं आटा लगा रही हूँ, मुझे बनाने है पराथे तो यहाँ पर मेरी आटा लग चुकी है, मैंने लोई काट लिये है, अब मैं थोड़ा सा औयल ले लूंगी और यह जो कटोरी है थोड़ी गरम थी क्योंकि गयास के पास ही में ने रखा हुआ था तो जो पहली रोटी है न वो मैं मतलब सुखी रोटी बनाऊंगी क्यों आदित्य जो बोल रहा था उसे न फुली हुई रोटी देखना है तो एक जो है मैंने उसे फुला कर दिखा दिया है वो खाता नहीं यह मतलब पराठी खाना पसंद करता है इस तरह के मतलब जो ड्राय रोटी होती है न वो पसंद नहीं करता है लेकिन उसे फुली हुई देखना था इसलिए मुझे एक रोटी जो है फुला कर उसे दिखाना प तो वीडियो जो है काफी लंबा था तो मैंने इसे मतलब फास्ट कर दिया है बहुत लंबी वीडियो हो गई थी यह इसकी बाद जो है मैंने आदित्ता का जो प्लेट है वो लगा दिया है तो मैं उसे यहां पर सालड दे रहे हैं कि जश्ट हस्बेन ने बनाया थी सालड मतलब पत्ता गोभी टमाटर और प्याच के और भिंडी आदित्ता खाएगा तो ने लेकिन मैंने फिर भी उससे जो है द उसने एंड में जो लाश्ट में भी न उसने खाया नहीं लाश्ट में हमें हाकर मतलब हमने कहा कि अगर खाओगे तो ठीक है ने तो हमें दे दू तो देखें यहां पर मैं मतलब हमारा प्रेट लगा लिए आदित्ता जो है टेबल में बटके खा रहा है हम लोग जो यह करना हम लोग इंतजार करते रहते हैं कि कब शाम होगी कब हजब बनाएंगे और कब जो है चारों को फुल फैमिली साथ में जो है करेंगी हमारा रात का डीनर तो देखि किस तरीके से बेबी जो है बेबी भी खा रही है हम लोगों के साथ बाइ फ्रेंज